हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम मारिशा शर्मा है और अभी आप देख रहे हैं Aashi basic drawing class. यहाँ मैं आपको सिखाती हूँ कि आप छोटे बच्चों को अपनी drawing kaise sikha सकते हैं बहुत ही इजी वे में। आ, सबसे पहले मैं आपको मैं मेरा परिचय दे दूँ। मेरा नाम मारिशा शर्मा है और मैं एक drawing टीचर हूँ। ऑनलाइन ऑफलाइन अपनी drawing क्लासेस चलाती हूँ। यहाँ पर मैं आपको सिखाऊंगी कि बिल्कुल ही छोटे बच्चे जिनको आप drawing नहीं आती है या बड़े बच्चे जिनको drawing नहीं आती, आप उनको कैसे इजी वे में उनको सिखा सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं। यहाँ आपको ये बात समझ में आएगी, क्योंकि स्कूलों में आप देखेंगे कि drawing क्लासेस चल रही है लेकिन बच्चे में इम्प्रूवमेंट नहीं होती है, उनसे कोई भी चीज़ drawing नहीं, ड्रॉ नहीं हो रही है, कलर नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर आपको सभी चीज़ मिलेगा। यहाँ पर मेरे चैनल में मैं आपको ऑयल पेस्टल कैसे यूज़ करते हैं, क्रेयॉन्स कैसे यूज़ करते हैं, वाटर कलर कैसे यूज़ करते हैं, एक्रिलिक पेंटिंग कैसे यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपकी अपने वीडियो में आपको बताऊँगी time to time. So please मेरे वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें, ये बहुत ही हेल्पफुल होगा आपके बच्चों के लिए। और इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। सो, चलते हैं ये कैसे हम बच्चों को सिखा सकते हैं। बच्चों को आप डायरेक्ट drawing करने के लिए बना के ना दे दें कि हाँ तुम इसे बनाओ, उनसे नहीं बनेगी। तो छोटे बच्चे जो बिल्कुल अभी सीख रहे हैं, जिनके हाथ में अभी स्किल नहीं आई है, तो उनको आप कैसे करेंगे? तो उनके उनके लिए सबसे पहले प्रैक्टिस सेशन होती है। तो प्रैक्टिस सेशन के लिए क्या करेंगे, आप अपनी drawing कॉपी में बस ऐसे कुछ पैरेलल लाइंस बना सकते हैं, थ्री टू फोर या फोर टू फाइव लाइंस बना लें। और इसके बाद इसमें उन्हें प्रैक्टिस के लिए शेप्स दें। शेप्स मीन्स कि बच्चों को शेप्स बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जैसे सर्कल हो गया, ओवल हो गया, सेमी सर्कल हो गया, मतलब इस तरीके की चीज़ें चाहिए। और दूसरे जो भी drawing आप बनाना चाहते हैं, बनवाना चाहते हैं बच्चों से, उसकी शेप भी प्रैक्टिस के लिए दें। तो उससे क्या होता है, बच्चों की हैंड फ्री हो जाती है, वो सीख जाते हैं। तो जब आप मेन drawing पर आएंगे ना, तो बच्चे बहुत ही ईजिली कर लेते हैं। और हर प्रैक्टिस सेशन में मैं बिल्कुल प्रेफर करती हूँ कि बच्चों से आप सर्कल बनवाएं। सर्कल बच्चे से नहीं बनता है, मोस्ट ऑफ बच्चे नहीं बना पाते हैं सर्कल। तो आप सर्कल बनाने के लिए, जैसे कि आपने सर्कल बना दिया, ठीक है, ऐसे सर्कल बना दिया, ठीक है। अभी आप क्या करेंगे, बच्चों से तो बनने से रहा, तो आप कैसे सिखा सकते हैं इसको? इसको सिखाने के लिए आप उनको एक काम कर सकते हैं, जैसे बड़े बच्चे होते हैं तो उनको हम कहते हैं कि तुम डायरेक्ट ऐसे करो, लेकिन छोटे बच्चों से नहीं होता है। उस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर दो डॉट्स बना दीजिए, एक डॉट्स और दूसरा डॉट। और अब बच्चों को बोलिए कि आप तुम इधर से एक सी बनाओ, ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके उसको बोलिए तो वो कर लेते हैं, ठीक है। ऐसे एक तरफ से सी लगाए, दूसरी तरफ से भी बोलिए कि सी बनाओ, ठीक है, तो वो बना लेंगे। ठीक है, परफेक्ट नहीं हुआ कहिए मिटाओ, जिधर का हिस्सा मिटाना है। अब जैसे मुझे लग रहा है कि यहाँ पे सही होना था, तो उनको ये मत बोलिए कि तुम पूरा मिटाओ, वरना वो एक ही काम बार बार करते रहेंगे। आपको करना क्या, बोलो कि बस इधर का मिटाओ। ठीक है, ऐसे समय बचती है, बच्चों की मेहनत भी बच जाएगी। ठीक है, ऐसे करके उसको आप निकाल सकते हैं। और अब ऐसा ही कहिए कि आप तीन से चार बनाओ एक सर्कल। ठीक है, अब नेक्स्ट drawing आती है जैसे कि ओवल। ओवल के लिए भी सेम करना है कि तुम ऐसे डॉट बनाओ। ठीक है, इस डॉट के ऊपर हमको ऐसे सी बनानी है, लेकिन इस बार की सी थोड़ी सी पतली रहेगी ऐसे। ठीक है, और आपको इस पर ऐसे इधर से इधर आनी है। ठीक है, ये चीज़ को भी आपको उसको सेम तीन से चार बार करवाना है। तो इससे क्या होता है कि बच्चे प्रैक्टिस होती है बच्चों की, तो वो ईज़िली कर पाते हैं। ऐसा थ्री टू फोर टाइम उनको बोलना है करने के लिए। एक पैटर्न आती है आपको सेमी सर्कल की। सेमी सर्कल के लिए भी अगर बच्चा डायरेक्ट लाइन खींच सकता है तो खींच लेने के लिए बोलिए, और अगर नहीं खींच सकता है तो इसका भी तरीका है, सेम प्रोसेस डॉट के थ्रू चलेंगे ना, बच्चे बड़ा ईजली कर लेते हैं। ठीक है, तो मैंने ऐसे बनाया, एक डॉट इधर एक डॉट इधर लगाने को बोलिए और कहिए कि उसे लाइन से मिला दे। ठीक है, उसके बाद बिल्कुल इधर से इधर से ऐसे लाने के लिए बोलिए। तो ये हो गया दो तीन चीज़। अभी जैसे आज के लिए मैंने सोचा कि मैं एक ऑरेंज की स्लाइस बनवाऊंगी। अब ऑरेंज की स्लाइस के लिए मुझे स्लाइस के जैसा कुछ चाहिए शेप में। स्लाइस के जैसा शेप क्या हो सकता है? एक ओवल हो सकती है और एक सेमी सर्कल हो सकता है। ठीक है, तो जब भी आप कोई पिक्चर बनवा रहे हैं तो उसकी शेप को ध्यान दें कि वो किससे मिल रहा है, किस शेप के साथ मिल रहा है, ट्रायंगल से मिल रहा है, रेक्टेंगल से मिल रहा है, किससे मिल रहा है, तो आपको उस उसको करने में बहुत ईजी हो जाएगी। अब जैसे मुझे अगर ऑरेंज की एक स्लाइस बनवानी है तो मैं कैसे कर सकती हूँ? मैं यहाँ पे एक डॉट लगाई, ठीक है, और अब मैं कहूँगी कि तुम यहाँ पे ओवल बनाओ। देखिए, ठीक है, ये ऐसे ओवल बनवाई, ठीक है, और सेमी सर्कल में तो प्रैक्टिस कराई हूँ मैं, ठीक है। तो अब बच्चे को बोलिए कि तुम फोर टू फाइव टाइम इसको बनाओ। शेप्स इसलिए इम्पॉर्टेंट हैं क्योंकि अगर बच्चा शेप्स आपका सही नहीं कर रहा है ना, तो आपकी drawing को समय वो करेगा ही नहीं सही। तो आपको उसको शेप्स में ध्यान दिलवाना है, पहला चीज़ इसका ख्याल रखेंगे। और दूसरी चीज़ है कि बच्चे को जब आप पेंसिल पकड़ाते हैं, छोटे बच्चों को, तो उनको ये चीज़ कहिए कि तुम पेंसिल को दबा के मत करो, क्योंकि जब आप दबा के पेंसिल बच्चा लिखता है तो पेज डैमेज होती है, पेज गंदा होता है, फिर कितना भी उसको साफ़ करेगा ना तो वो साफ़ नहीं होती है। जैसे कि मैं आपको दो लाइन्स यहाँ पे दिखाती हूँ। जैसे मैंने एक लाइन बिल्कुल ऐसे दबा के चलाई है और एक लाइन बिल्कुल फ्री हैंड से चलाई है। अभी मैं इसको अगर इरेज करूँ तो आप देखेंगे पेज क्लियर नहीं हुई है। अभी मैं इसको करूँ तो पेज क्लियर हो गई। तो इस पेज, जब आप पेंसिल को बिल्कुल लाइट से होल्ड करते हैं ना तो पेज आपकी डैमेज नहीं होती है। तो इसका ख्याल बच्चों को करें, इसकी प्रैक्टिस दिलवाएं कि आप कैसे लाइन खींचोगे तो उस पर प्रेशर नहीं पड़े। इसकी प्रैक्टिस करवाएंगे तो उनकी drawing भी नीट एंड क्लीन होगी। गलत होने से मिटाएंगे तो उसकी पेज पर दाग नहीं पड़ेगा। पहला चीज़ ये है। हेलो, अभी छोटे बच्चे हैं तो उनको आप कैसे करेंगे कि वो कलर किससे करें। कलर के लिए कभी भी छोटे बच्चों को आपको ऑयल पेस्टल नहीं देना है। ऑयल पेस्टल सॉफ्ट होते हैं, वो टूट जाएंगे और वो उसको सही से तरीके से संभाल भी नहीं पाएंगे, क्योंकि उसको स्मच करना होता है तो उनकी drawing ख़राब होगी। उनको आप स्टार्ट कराएं क्रेयॉन्स से। क्रेयॉन्स हार्ड होते हैं, कलर करने में इजी होते हैं, बच्चे इनको आसानी से होल्ड कर सकते हैं। थोड़ा प्रेशर भी दबा के चलाए तब भी ये टूटते नहीं हैं। इसीलिए सबसे पहले जो स्टार्ट करें आप बिल्कुल क्रेयॉन्स के साथ ही करें, उनको ऑयल पेस्टल नहीं दें। तो आपको इससे आ, मतलब देखने में आएगा कि आपके बच्चे की drawing अच्छी जा रही है, कलर वो अच्छे से करना सीख गया है। अब जैसे हमें ऑरेंज स्लाइस बनानी है तो इसकी प्रैक्टिस मैंने पहले ही करवा ली। पहले ओवल बनवा लिया था मैंने, सेमी सर्कल बनवा लिया था, तो इन दोनों से बच्चे की प्रैक्टिस डन हो जाती है। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि बच्चे से बोलें कि चलो अभी दो डॉट्स बनाओ, दो डॉट्स के ऊपर ऐसे एक ओवल खींचो, ठीक है। और इसके बाद इसके नीचे एक सेमी सर्कल ऐड करो, देखिए, ठीक है। अभी इसको बीच में क्या करेंगे हम, एक छोटा सा ओवल और और लाइंस बनानी है, स्लांट लाइंस।
ऐसे देखिए, अभी क्या करेंगे, जो बच्चों ने ड्रॉ कर लिया तो इसके ऊपर आपने क्या करना है, स्केच पेन से उनकी मार्किंग करवा दे, मतलब आउटलाइन चलवा दे। इससे drawing क्या है ना कि सुंदर बनती है, तो बच्चों को भी इंटरेस्ट आता है। स्टार्टिंग में बच्चों के लिए हर चीज़ थोड़ी बोरिंग है, तो उसको थोड़ा इंटरेस्टेड करना पड़ेगा, इंटरेस्टिंग बनाना पड़ेगा, ताकि वो बच्चे उसको इंजॉय करें इस तरीके से। ठीक है, अब इरेजर लेकर के जो भी एक्स्ट्रा लाइन आ रही है पेंसिल की उसको क्लीन ज़रूर करवाइए, ताकि वो जब आप पेस्टल क्लीन मतलब क्रेयॉन्स यूज करें तो वो आपको विजिबल ना हो जाए। ठीक है, इसके लिए मैंने दो कलर तीन कलर यूज किया है, येलो किया है, ऑरेंज कलर किया है और रेड यूज किया है। तीनों को शेड के साथ ही हम स्टार्टिंग से सिखाएं बच्चों को तो अच्छे आता है, मतलब आगे चल के उनको शेड की समझ होती है। जैसे मैंने क्या किया, लाइंस के पास मैं ऐसे येलो कलर ऐड कर रही हूँ। ठीक है, अब मैं क्या करूँगी, यहाँ बीच में येलो ऑरेंज लगा लिया और बाकी के हिस्से में लगा दिया ऑरेंज कलर। मैं यूज कर रही हूँ ऑयल पेस्टल नहीं, क्रेयॉन्स यूज कर रही हूँ। क्रेयॉन्स आपको हार्ड होती है, बच्चे दबा के भी चलाएंगे छोटे बच्चे तो वो टूटेगी नहीं, तो बच्चे ईजिली कर पाते हैं और रिजल्ट भी अच्छा रहता है। तो स्टार्टिंग आप क्रेयॉन से ही करें, जब बच्चे का हाथ सज जाए तो उसको आप ऑयल पेस्टल पकड़ा दें, इससे वो दोनों चीज़ों को संभालना सीख जाएगा। कुछ बच्चे बहुत तेज़ी से सीखते हैं, कुछ समय लगाते हैं। अब मैंने ऑरेंज कर दिया, इसके ऊपर मैं थोड़ा शेड लगाऊंगी। तो मैं क्या कर रही हूँ, मैंने रेड कलर लिया है, रेड कलर से मैं किनारे थोड़ा सा कर रही हूँ। ठीक है, और ऊपर भी थोड़ा सा, जिससे कि ये शेड में आ जाए और अच्छा दिखे। ये चीज़ हो गई रेडी। मैं छोटे-छोटे drawing प्रीफर करती हूँ बच्चों को, क्योंकि आप बहुत बड़े drawing दे देते हैं तो बच्चे कलर पूरा नहीं कर पाते हैं, उनकी हैंड थक जाती है, वो बिल्कुल फिर करना नहीं चाहते हैं। इस कंडीशन में वो सीखेंगे नहीं। छोटी चीज़ें से शुरुआत करेंगे ना तो बच्चों को इंटरेस्ट आता है और छोटी चीज़ें जल्दी से उनसे बन भी जाती है, तो वो आसानी से कर पाएंगे, क्योंकि पूरी की पूरी शेप जो है, साइज है, उनकी आंखों के सामने होती है। अब अगर इतना बड़ा drawing अगर आप उसको पकड़ा देते हैं तो कौन सा हिस्सा कितना बड़ा बनेगा वो कैसे समझेगा। तो स्टार्टिंग आपको छोटे से करनी है। सो ये देखिए, ये ऑरेंज का स्लाइस हमारा रेडी हो चुका है।
नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आ, कुछ नया लेकर के आऊँगी, तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लास्ट तक ज़रूर देखिए। कितना इजी वे में ऑरेंज का स्लाइस रेडी हो गया है। सो प्लीज़ इसे आप अपने बच्चों को ज़रूर दिखाएं, उन्हें करने को दें, उन पर थोड़ा बिलीव रखें, वो आपको करके ज़रूर दिखाएंगे। हमें कमी क्या होती है कि थोड़ा भी गलत होने से हम बच्चों को कहते हैं अरे तुमसे नहीं हो रहा है, तुमसे नहीं हो रहा है। थोड़ा भी गलत भी हो रहा है ना तो आप प्लीज़ उसको कहो कि अच्छा कर रहे हो आप, अच्छा कर रहे हो आप। इस आप देखेंगे कि आपके थोड़े से उसके शाबाशी देने से, मोटिवेशन से वो बहुत अच्छा करने लगेगा धीरे धीरे। एक दिन में नहीं, दो दिन में नहीं, तीन दिन में नहीं, लेकिन आगे आने के डेज में, फाइव डेज सिक्स डेज में आपको उसके हाथ से आपको रिजल्ट दिखने लग जाते हैं। ऐसी कंडीशन होती है। सो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को बिल्कुल अगर आपको पसंद आई है तो सब्सक्राइब करें और इसको लाइक करें, शेयर करें, और मिलूँगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। So thank you, bye bye.